studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों फाइनली चार साल के इंतजार के बाद देश के अंदर Citizenship Amendment Act को लागू कर दिया गया है। जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं उसके जस्ट कुछ देर पहले ही होम मिनिस्ट्री के द्वारा नोटिफिकेशन जारी किया गया और बताया गया कि जो CAA है चार साल के बाद इसको इंप्लीमेंट किया गया है। ये आप देख सकते हो, अमित शाह होम मिनिस्टर का ट्वीट है, the Modi government today notified the Citizenship Amendment Rules 2024। These rules will now enable minorities persecuted on religious grounds in Pakistan, Bangladesh and Afghanistan to acquire citizenship in our nation. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे कि एग्जैक्टली हुआ क्या और स्पेशली चार साल पहले क्या हुआ था, क्या चीजें हुई थी, आखिरकार इसमें डिले क्यों हुआ, और वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा आप में से जो भी लोग UPSC की प्रिपरेशन कर रहे हैं हमारे बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं, जैसे जीएस फाउंडेशन बैच, इसमें आपको पूरी तैयारी कराई जाती है। बस आपको हमारे वेबसाइट ऐप पर जाना है या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और यूज करना है कोड ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिल जाए। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली क्या हुआ है। देखिए दोस्तों, आपको याद होगा अमित शाह जी का कुछ दिन पहले ही बयान आया था और उन्होंने साफ-साफ कहा था कि देश के अंदर लोकसभा चुनाव होने से पहले जो Citizenship Amendment Act है इसको लागू कर दिया जाएगा। बेसिकली अगर आप देखोगे 2019 में जो CAA है वो पास किया गया था, लेकिन क्या हुआ था कि इससे रिलेटेड जो रूल्स हैं वो अभी तक नोटिफाई नहीं किए गए थे। भले ही वो लॉ तो पास हो गया लेकिन उसका रूल्स नहीं आया था, जिसकी वजह से अभी तक ये इंप्लीमेंट नहीं हो पाया था। और आप देख सकते हो यहां पर जो होम मिनिस्ट्री के स्पोक्स पर्सन है उन्होंने कहा है these rules, in rules को क्या कहा गया है, Citizenship अमेंडमेंट रूल्स 2024। जो अमेंडमेंट एक्ट है वो तो आपका 2019 का है, लेकिन रूल्स फाइनली 2024 में लाए गए हैं और अभी से ये इसको इंप्लीमेंट किया जा रहा है। अगेन आप देख सकते हो यहां पर जो नोटिफिकेशन आया है that is from ministry of home affairs, eleventh May का ये, इलेवेंथ मार्च का ये नोटिफिकेशन है और उसमें साफ-साफ लिखा हुआ है application for grant of citizenship by registration और naturalisation by persons eligible under section six B. और इससे रिलेटेड जो फॉर्म्स वगैरह है वो भी जारी किए गए हैं, वो मैं आपको आगे बताऊंगा। लेकिन सबसे पहले यहां पर समझने की जरूरत है कि ये Citizenship Amendment Act है क्या। बेसिकली क्या है, 2019 के बाद जब नरेंद्र मोदी जी की सरकार वापस आई थी तो उन्होंने यहां पर यह कहा कि तीन देशों के अंदर, हमारे देश के आसपास पड़ोस में जो तीन देश हैं वो कौन-कौन से, एक हो गया पाकिस्तान, दूसरा अफगानिस्तान और तीसरा बांग्लादेश। वहां पर जो नॉन मुस्लिम्स माइग्रेंट हैं, मतलब कि वहां से बहुत सारे जो नॉन मुस्लिम्स हैं वो भारत के अंदर आए हुए हैं 2014 के पहले तक, और उनको काफी ज्यादा प्रताड़ना सहनी पड़ी है। मतलब कि जैसे पाकिस्तान में आए दिन आपको खबर सुनने को मिलती होगी कि किसी हिंदू के ऊपर अटैक किया गया, किसी सिख के ऊपर अटैक किया गया, तो उससे परेशान होकर लोग भारत के अंदर आए। और ये बात सही है, इनफैक्ट अगर आप देखोगे जब देश आजाद हुआ था, पार्टीशन हुआ था, तब पाकिस्तान में यहां पर जो नॉन मुस्लिम्स की परसेंटेज थी वो काफी ज्यादा होती थी, डबल डिजिट में होती थी। आज वो सिंगल डिजिट में रहकर हो गई है और इसी की वजह से इसका कारण यही है कि वहां से बहुत से जो नॉन मुस्लिम्स हैं वो भारत में अंदर आए हैं और उनके द्वारा लंबे समय से डिमांड किया जा रहा है कि हमें भारत की नागरिकता मिलनी चाहिए। तो बेसिकली जो नॉन मुस्लिम माइग्रेंट्स की हम बात कर रहे हैं वो हैं हिंदूज, सिख, जैन्स, बुद्धिस्ट, पारसीज और क्रिश्चियंस। वो अगर 2014 तक देश में आए हैं इन तीनों देशों से, तो यहां पर भारत सरकार उनको भारत की नागरिकता देगी। अब देखो ये जो बदलाव है वो बेसिकली किया गया था सिटीजनशिप अमेंडमेंट, सिटीजनशिप एक्ट आपको पता होगा एक है 1955 का, लेकिन उसमें क्या है, उसमें यह बोला गया है कि आपको कम से कम 11 साल रहना चाहिए। मतलब अगर आप देश में 11 साल हो तभी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये जो अमेंडमेंट लाया गया था सरकार के द्वारा, उसमें बोला गया कि नहीं 11 साल की जरूरत नहीं है, इसको हम घटाकर 5 साल कर दे रहे हैं। तो अगर आप यहां पर 5 साल थे और 31 दिसंबर 2014 तक अगर आप देश में आ गए थे तब आपको ये सिटीजनशिप मिल जाएगी। और ये जो पूरा कानून है CAA का, वो पार्लियामेंट ने दिसंबर 2019 में पास कर दिया था। और उस समय आपको याद होगा जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया थे रामनाथ कोविंद जी, उन्होंने इसको साइन करके इसको एक तरह से जो बिल है उसको कानून में बदल दिया। लेकिन जैसे ही ये कानून आया उसकी वजह से देश के कई हिस्सों में आपने देखा होगा काफी सारे प्रोटेस्ट देखने को मिले थे। स्पेशली आप सबको याद होगा दिल्ली के अंदर शाहीन बाग, शाहीन बाग प्रोटेस्ट काफी फेमस है। फिर इसके अलावा आसाम के गुवाहाटी में काफी बड़ा प्रोटेस्ट हुआ था। लेकिन धीरे-धीरे क्या होता है, क्योंकि ये दिसंबर 2019 की बात है, उसके बाद मार्च से आपको पता है देश के अंदर जो कोविड का पूरा अ, सिलसिला है वो स्टार्ट हो गया था, तो उसकी वजह से धीरे-धीरे जो पूरा प्रोटेस्ट है वो भी यहाँ पर खत्म हो गया। लेकिन यहाँ पर एक और चीज मैं मेंशन करना चाहूंगा कि भले ही ये अभी तक लागू नहीं हो पाया था सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट, लेकिन कहीं ना कहीं सरकार ने बैक डोर से बहुत से माइग्रेंट्स को नागरिकता दी है। बेसिकली क्या है, देश के करीब 30 डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट और होम सेक्रेटरीज को यह पावर दिया गया 9 राज्यों में। वो 9 राज्य कौन से हैं? गुजरात, राजस्थान, छत्तीसगढ़, हरियाणा, पंजाब, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, दिल्ली और महाराष्ट्र। वहां पर उनको यह पावर दिया गया कि अगर आपको लगता है कि अगर आप किसी माइग्रेंट को सिटीजनशिप देना चाहते हैं एज पर एक्ट ऑफ 1955, तो आप अपनी तरफ से उसको दे सकते हैं। और ये आप देख सकते हो, government invite citizenship applications from non Muslim refugees from Afghanistan, Pakistan, Bangladesh. तो ऑलरेडी ये दिया जा रहा था। लेकिन क्वेश्चन ये है कि आखिरकार CAA को इंप्लीमेंट करने में इतनी देरी क्यों हो गई, 2019 का कानून अब जाकर क्यों ये लागू हो रहा है। देखो, इसके कई सारे फैक्टर्स बताए जा रहे हैं। एक तो जो सबसे बड़ा फैक्टर आपने देखा, जैसे ये कानून आया था देश के कई सारे इलाकों में जो प्रोटेस्ट हुआ था, स्पेशली आसाम के अंदर, त्रिपुरा के अंदर, बहुत से लोगों का कहना था कि जो वहां की डेमोग्राफी है वो एक तरह से चेंज हो सकती है, इसलिए हम नहीं चाहते इसको इंप्लीमेंट किया जाए। फिर इसके अलावा ये जो पूरा मामला है वो सुप्रीम कोर्ट में भी गया था कि क्या ये कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है कि नहीं, क्योंकि बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं उनका ये कहना था कि सरकार यहां पर डिस्क्रिमिनेशन कर रही है, क्योंकि यहां पर मैंने आपको बताया CAA के अंदर नॉन मुस्लिम्स को ही सिटीजनशिप दिया जाएगा उन तीन देशों में। तो सरकार का यह तर्क है कि देखिए उन तीन देशों में ऑलरेडी जो मुस्लिम्स हैं वो आपके मेजॉरिटी में हैं, तो माइनॉरिटीज के ऊपर अत्याचार होता है, तो इसीलिए हम नॉन मुस्लिम माइग्रेंट्स को ये सिटीजनशिप देना चाहते हैं। लेकिन यहां पर बहुत सारे एक्सपर्ट चले गए सुप्रीम कोर्ट में और उन्होंने कहा नहीं, ये डिस्क्रिमिनेटरी है, भारत ने कभी भी इस तरह से डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है रिलीजन के आधार पर। अगर आप हिंदू और, और, और क्रिश्चियंस को अगर आप सिटीजनशिप दे रहे हैं तो आपको मुस्लिम्स को भी वो सिटीजनशिप देना चाहिए। और कहीं ना कहीं इन्हीं कारणों की वजह से अभी तक ये डिले होता आया। लेकिन अब क्या, देखो अब क्योंकि यहां पर यह लागू हो गया है, रूल्स नोटिफाई हो गए हैं, अब से यहां पर जो भी माइग्रेंट्स हैं 2014 तक जो आए थे देश के अंदर नॉन मुस्लिम्स, वो अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। और अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, उनको ऑनलाइन मोड के थ्रू ही अप्लाई करना होगा। ध्यान रखिएगा यहां पर सरकार ने एक ही मोड दिया है, वो है ऑनलाइन। उनको पोर्टल पर जाकर, वेब पोर्टल पर जाकर एक एप्लीकेशन भरना होगा। ये आप देख सकते हो फॉर्म टू ए एप्लीकेशन है ये, और ये इसमें दो पार्ट हैं बेसिकली। ये पहला पार्ट आप देख रहे हो, यहां पर फोटोग्राफ वगैरह लगाना है और बाकी के जो नाम और जितनी भी चीजें हैं डिटेल्स वगैरह वो यहां पर भरनी है। फिर इसके अलावा पार्ट टू के अंदर देख रहे हो आप, उनको डिक्लेरेशन साइन करना है। बेसिकली उनको कहना है कि मैंने पहले कभी भी सिटीजनशिप के लिए अप्लाई नहीं किया था भारत में, मतलब मेरा कभी भी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट नहीं हुआ है। तो इस तरह के उनको सारे डिक्लेरेशन देने हैं, सिग्नेचर करना है और ऑनलाइन इस फॉर्म को भरना है। फिर सरकार डिसाइड करेगी कि उनको सिटीजनशिप मिलेगा कि नहीं मिलेगा। लेकिन अब क्वेश्चन यह है कि देश में ऑपोजिशन का क्या कहना है इन सारी चीजों को लेकर। देखो यहां पर जो ममता बनर्जी हैं उन्होंने तो साफ-साफ कह दिया है कि हम इसको अपोज करेंगे। मतलब कि अगर आप किसी भी प्रकार का डिस्क्रिमिनेशन करते हो, मतलब क्योंकि आप मुस्लिम्स को ये सिटीजनशिप अलाउ नहीं कर रहे हो, तो एक तरह से आप इसको डिस्क्रिमिनेट कर रहे हो। और उन्होंने कहा है आज ही, let me be very clear that we will oppose anything that discriminates people. जहां तक कांग्रेस का सवाल है तो देखो कांग्रेस ने भी यहां पर टाइमिंग को लेकर सवाल उठाया है, कहा है कि यहां पर अभी क्यों इसको अप्लाई करना था, लागू करना था जस्ट लोकसभा चुनाव के पहले। तो कहीं ना कहीं जो सरकार की मंशा है वो ठीक नहीं है। यहां पर जो जयराम रमेश जी हैं उन्होंने इसके बारे में एक पूरा ट्वीट किया और आप देख सकते हो उन्होंने क्या कहा है। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि चार साल तीन महीने के बाद मोदी सरकार ने इसको इंप्लीमेंट किया है। एक तरफ प्राइम मिनिस्टर क्लेम करते हैं कि हम टाइम बाउंड मैनर में चीजें करते हैं, तो यहां पर आखिरकार उनको इतना डिले क्यों हो गया? तो कहीं ना कहीं इलेक्शन के जस्ट पहले स्पेशली वेस्ट बंगाल और आसाम में पोलराइजेशन करने की कोशिश की जा रही है बीजेपी के द्वारा, ऐसा यहां पर आरोप लगाया गया है। और साथ ही साथ ये भी बोला गया जयराम रमेश जी के द्वारा कि आज ही यहां पर सुप्रीम कोर्ट का एक बड़ा निर्णय आया है इलेक्टोरल बॉन्ड स्कैंडल को लेकर। और देखिए दोस्तों, मैंने उसके ऊपर एक अलग से वीडियो आज सुबह बनाया था, आप देख लेना। लेकिन यहां पर जो सुप्रीम कोर्ट का यह निर्णय आया है, इसको जो हेडलाइन है, क्योंकि सुबह से आप देख रहे होगे ये लगातार चल रहा था, तो कहीं ना कहीं हेडलाइन को भी मैनेज करने की सरकार के द्वारा कोशिश की जा रही है, ऐसा जयराम रमेश जी का कहना है। खैर जो भी है, आप क्या सोचते हो मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। लेकिन जाने से पहले मैं आपको यह भी बता दूं, देश के कई हिस्सों में, स्पेशली मैं देख रहा था दिल्ली में, यहां पर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं उनका कहना है कि हमने यहां पर जो सिक्योरिटी है अलग-अलग हिस्सों में, क्योंकि पिछली बार आपको याद होगा जो प्रोटेस्ट हुआ था वो वापस से सरकार रिपीट नहीं होने देना चाहती, और इसीलिए यहां पर जो पुलिस पर्सनल हैं, पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं, दिल्ली के कई पार्ट्स में उन्होंने फ्लैग मार्च निकाला है। और साथ ही साथ यहां पर कहा है कि हम सिटीजन से रिक्वेस्ट करते हैं कि हमारे साथ यहां पर कोऑपरेट करें, क्योंकि उनकी जो सुरक्षा है वो हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट है। तो यही था दोस्तों पूरा वीडियो CAA के बारे में। आप क्या सोचते हैं इसको लेकर मुझे कमेंट्स में जरूर बताइएगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो? देखो ये बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में सिटीजन्स को कैसे डिफाइन किया गया ये आपको बताना है, ध्यान से करना है। काफी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं इस क्वेश्चन में। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूं। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can just use this code ANKITLIVE ताकि आपको मैक्सिमम discount मिले। I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।